तो इस चीज़ में मैं भी अपना योगदान दे रहा हूं विद अपने फैमली तो हम सब आज घर से बार बिल्कुल नहीं निकलने वाले हैं पूरा दिन घर के अंदर ही रहेंगे और सिर्फ आज ही नहीं आगे भी कुछ दिनों तक इसी तरह से क्योंकि जब तक कोई ज़रूरी काम ना हो तो तब तक घर पे रहने में ही बला ही है क्योंकि यह जो इन्फेक्शन है व मानव कर्फियो के दिन हमारा पूरा दिन किस तरीके से जाता है तो सुबह की शुरुआत की है मैंने स्टडी से तो अभी मैं बढ़ रहा था क्योंकि next month से कहें मेरे exams हैं तो हो भी सकता है कि exams की जो date है वो आगे shift हो जाए यानि 4th of April से मेरे exams है तो वैसे जिनके exams March में थे उ और अपरेल में हैं तो देखते हैं आगे क्या कुछ scene होता है तो अभी चल रही है अपने studies तो पढ़ रहा था मैं और इसी के साथ ही साथ अभी अगर आप देख पा रहे हैं तो पीछे से मेरी window view से यहां से कुछ इस तरीके से यहां पे यह जो highway दिख रहा है तो इस पे बि बिल्कुल भी कोई भी traffic का नामों निशान नहीं है दूर दूर तक सब तरफ सनाटा ही सनाटा तो यह तो condition है roads की markets की and मैंने जिम भी बंद कर रखा है पिछले 3-4 दिन से तो अभी घर में ही हूँ पूरी तरह से properly जब भी कोई important काम आता है तब ही मैं घर से बार जाता हूँ उसके अलावा मैं नहीं निकल रहा हूँ गर से and आज से तो बिल्कुल भी बंद कर दिया है तो सारा कुछ जितना भी कुछ है वो गर से ही कर रहा हूँ and यह वाला जो व्लोग है वो भी साराज गर पे ही shoot कर रहा हूँ और पिछे यहाँ पे मैंने बिखे रखी अपनी books हो तो मैं अभी उठा ही हूँ just and read कर रहा था study कर रहा था थोड़ी क्योंकि exams है तो उनकी preparation करना तो बनता ही है and अब से मैं ट्राइ कर रहा हूँ की regular vlogs आते रहें and पिछे मेरी तब्यत कुछ करा थी उसकी वज़े से थोड़ा सा health issues आ गए थे मेरे को तो उसकी वज़े से थोड अधालत नाम से और उस पर भी मैं काफी सारे concepts पर काम करता हूँ and उसकी भी मैं भी script लिख रहा था यहीरी मेरे पास तो आज उसकी भी video shoot करनी है तो क्योंकि घर पे है तो उसका benefit कुछ तो उठाना चाहिए तो उसके लिए का मैं इसमें अपना जितना भी जो activity है यानी जो script है वो इसमें लिख रहा हूँ and साथी में मेरी जो टाइरी है routine जिसके अंदर मैं लिखता हूँ कि आज के दिन क्या कुछ करना है तो घर पे रहते हुए भी मैं इतने सारे काम करने वाला हूँ तो मैं डीटेल में तो आपको नहीं बताऊंगा इनको अगले आने वाले कुछ चोंदा से पंदरा दिन में मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि घर से बार तभी निकली जब कोई important काम हो and लोगों से distance बना के रखिये कम से कम 6 फिट का जिससे कि यह जो वाइरस है कोरोना वाइरस यह transmit ना हो पाए तो इससे फैलाने वाले हम ही है और इससे बचने वाल हो चुके है और चार तक मोते अभी तक हो चुकी है आगे आने वाले टाइम में यह जो है तो मैं उमीद करता हूँ कि यह जो आंकडे है वो धीरे-धीरे कम हो and यह जो आज वाला action लिया गया है हमारे PM नहरेंदर मोधी के द्वारा तो काफी हद तक मेरे को लगता है कि इसस से कंट्रोल में आएगा situation तो देखते हैं आगे यह सफल हो बाता है या नहीं अभी मैं कुछ टाइम पहले न्यूस देख रहा था तो वहां देखा लाइक दिली चंडिगर जैपूर इस तरह कि शायरों में काफी अच्छे से अभी तक लोग इसका पारण कर रहे हैं हालांक से कम आज के दिन तो घर पे रहना चाहिए और सोचने वाली बात यह है कि सारे के सारे educated person थे यंग generation के लोग थे तो उनको तो कम से कम इस चीज़ को follow करना चाहिए and बाकी जो बड़े बुजूर्ग हैं बच्चे हैं उनको समझाना चाहिए और खुद भी ध्यान रखना चाह हैं हलांकि अभी मैंने आपको रोड पे दिखाया कि बिल्कुल भी अभी वहां पे विकल्स बगरा नहीं चल रहे हैं लेकिन कुछ-कुछ लोग हैं जो अब भी सडकों पे घूम रहे हैं तो उनसे मेरा यही रिक्वेस्ट रहेगा कि जो भी आप अगर वीडियो देख रहे हैं को तो फिलाल भी हम स्क्रिप्टिंग कर रहे हैं अपने दूसरे चैनल की यानि जो अभी फिलाल चैनल बनाया है तो उस पर आज एक वीडियो डाला है उसका वीडियो शूट भी करना है तो उसी की स्क्रिप्टिंग कर रहा था भी मैं एंड टाइम हो रहा है फिलाल आने जाओंगा और उसके बाद फिर यहाँ पर साट अपना सारा रेडि है तो उस पर अपने वीडियो शूट करेंगे तो जी नहा के हो चुके है रेडी एंड अभी करेंगे वीडियो शूट स्क्रेप्ट अपनी रेडी है सारी तो अभी दूसरे चैनल के लिए वीडियो शूट करेंगे अभी जैसे ही पांच बजे तो क्या हुआ कि सभी ने आचानक से थालिया बजाना स्टार्ट कर दिया जैसे कि हमारे प्यायर शोड करेंगे लगबग तक अब अब अपन करेंगे वीडियो शूट तो आज का जितना भी दिन था तो हमने प्रोडीक्टिव निकाला सिर्फ आपको यही दिखाने के लिए कि घर पे रहे कर भी काम किया जा सकता है जैसे कि अभी साथ में मैं व्लोगिंग कर रहा हूँ उसे पहले मैं स्टडी कर रहा था और अभी दूसरे चैनल के लिए वीडियो मैं बनाऊंगा तो उसकी शूटिंग अभी करूँगा मैं तो इसी तरीके से आप भी 10 से 15 दिन अगर जितना हो सके उतना अपने घर पर रहे और घर पर रहे कही काम कीजिए जितने भी है आपके ओफिस वर्क वगरा है इसी बहाने आप अपनी फैमिली के साथ भी टाइम स्पेंट कर पाएंगे तो अभी फिलाल हम वीडियो को शूट क क्या है क्योंकि उस चैनल में क्या है मैं इतना बताता नहीं अपने साथ आप के बारे में कैसे मैं वीडियो शूट कर रहा हूं तो वहाँ पर तो आपको कुछ अलग सा देखने को मिलता है तो अगर आप उस चैनल को चेक करने चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसका लि कि जुरूरत नहीं है क्योंकि ये जो एक दिन का हमें टाइम दिया गया था इसके अंदर कोरोना वाइरस से हम चुटकारा नहीं पा सकते तो इस चीज़ को हमें अगले 10 से 15 दिन तक कंटिन्यू रखना होगा जितना जुरूरत हो उतना ही बाहर निकले ज्यादा से ज्याद टाइम अपने घर में स्पेंड करें तो इसी से हम इसे कंट्रोल कर सकते हैं और मैं भी इसी चीज़ को फोलो करने वाला हूं आने वाले 14 से 15 दिनों तक जितना हो सके उतना अपने घरों के अंदर रहें और अगर बाहर जा भी रहें तो प्रिकोशन्स रखें 6 फिट का डिस स्प्रेड होता है एंड जब नेक्स्ट वीडियो आएगा तो मैं उमीद करता हूं कि तब तक इस चीज़ से हम काफी हद तक इसे काबू में कर चुके होंगे तो जितना हो सके उतना इस वीडियो को शेर कीजिए ताकि आगे से आगे लोगों को पता चल सके कि कि किस तरह से आप अपने घरों में रह के काम कर सकते हैं और साथी साथ इस महामारी से चुट कर आप पा सकते हैं तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अलवीदा लेते हुए जै हिंद जै पारत